नमस्कार न्यूस टाइम्स के इस बुलिटीन में आपका स्वागत है मैं हूँ त्रिप्ती आए नजर डालते हैं आज के जीले के खबरों पर चैबासा विधायक दीपक बिर्वाने टाटा कॉलिज प्रशाशन और विध्यार्थियों की मांग को पूरा करने की घोशना की है विधायक दीपक बिर्वाने टाटा कॉलिज का बौंडरी वाल डीमेफ्टी पंड से कराने की घोशना बुध्वार को कॉलिज सभागार में जीला प्रशाशन द्वारा आयोजित विभी ने प्रत्योगिता परिक्षाओं की तयारी की लिए उन मुखी करन कारेकरम के उद्घाटन में की दीपक बिर्वाने कहा बौंडरी वाल के अलावा टाटा कॉलिज का जिमनेजियम और स्टेज का भी जिर्नोधार किया जाएगा इसकी अलावा टाटा कॉलिज परिसर में 25 लाग की लागत से PCC सड़क निर्मान कराने की भी घोशना की कॉलिज प्रशाशन और विद्यार्थियों ने विधायकी इस पहल पर अभार जताते हुए तालियों से स्वागत किया चुकि फंड के अभाव में कॉलिज प्रशाशन, कॉलिज की बाउंडरी, परिसर में सड़क आदी अविशक समस्या दूर करने में असमर्थ थी जिसे विधायक के समक्ष रखा भी गया था जिसे विधायक दीपक विर्वा ने गंभिरता से लेते हुए समस्या दूर कराने की घोषना की उक्त कारे र्योजना डिमेफ्टी फंड से किया जाएगा जेट्या थाना का जल्द ही अपना भवन होगा इसके लिए जेट्या थाना छेटर के करंजिया गाउं में तीन एकड भूमी का आबंटन नौमुंडी अंचल के द्वारा किया गया भूमी आबंटन के बाद भवन निर्मान को लेकर भूमी पूजन किया गया करंजिया गाउं जेटेया थाना के लिए हुई भूमी पुजन के मौके पर, जगरनाथपुर के अनुमंदल पताधिकारी, स्मृता कुमारी, पुलिस अनुमंदल पताधिकारी, प्रदीप उराओं के अलावे, काफे संख्या में पुलिस पताधिकारी और जवान सामिल थें किरिपुरू लौ एस खदान के आवासिय छेतर के सडके इस कदर जरजर हो चुकी है कि दुरगटनाओं को आमंत्रन दे रही हैं सडकों के बत्तर हालत के कारण टाउंशिप के लोग परिशान हैं सेल किरिपुरू प्रबंधन द्वारा दो हजार अठारा में इन सडकों के निर्मान के लिए निविदा निकाली गई थी जिसे पडोसी राजी ओडिशा के बड़बिल के समविदक ने देड़ करोड रुपे में लिया था सडक की दूरी लगभग चार किलोमेटर की थी से हिल्टॉप तक पांच किलोमेटर लंबी सडक का निर्मान कार्य को दिया गया था लेकिन अब तक किसी भी सडक का निर्मान कार्य पूरा नहीं हो सका है इस कारण लोगों का सडक पर चलना दुश्वार हो गया है खदान प्रमंधन का कहना है कि कारे नहीं होने के कारण ठेका कंपनी को नोटिस बेजा गया है आने जाने में भी परसानी हो लिए है निया मेन मार्केट किरीवूर जो की सुरूसी परसीद है जो कि आज तर इसकी रोड की कोई मरमत की कोई खबर नहीं कुछ नहीं गिट्टी बिचा दिये हैं गिट्टी बिचाने के बाद छोड़ दिया गया है और यहां आए दिन कुछ न कुछ एक्सिडेंट दुरगटना होते रहती है और यह मेन रोड में आपका मंगला हाट है पीसेज स्कूल है और इस रास्ता में कंटिन्यू आदमी सफर करते ही हैं और इस कारण से अब इस रोड में आने की भी इच्छा नहीं करती है आदमी को जारखन के मुख्य सचिव डॉक्टर डी के तिवारी ने स्वच्छ भारत मिशन आर जल जीवन मिशन से संबंधित वीडियो कॉन्फरेंसिंग की उक्त वीडियो कॉन्फरेंसिंग में उपायुक्त अर्वाराश्कमल सामिल हुए हैं वीडियो कॉन्फरेंसिंग में मुख्य सचिव ने सभी जीलों की उपायुत को निर्देश दिया है कि वे सरकारी कार्यालेयों को प्यूपल फ्रेंडली बनाएं किसी भी काम से कार्याले आने वाले आम लोगों के बैठने की ववस्था करें उन्हें सौचाले, पेजल, आदी की सुधा दें, साथी सुच्छता पर विशेश ध्यान दें मुख्य सचीव ने बुधवार को जारकन मंत्राले में राजी के सभी उपायुक्तों को विबिन विश्यों पर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से निर्देश दिया मुख्य सचीव ने उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि वे जीले की सभी सरकारी भवनों की सफाई एवं सुन्दरी करण पर ध्यान दे उन्होंने स्पस्ट किया कि सुन्दरी करण का मतलब निर्मान नहीं है बलकि भवनों की बैतर देख रेख है इससे जहां भवन सुन्दर नजर आते हैं वहीं भवनों की आयू भी बढ़ जाती है उन्होंने कहा कि पंचायत भवन थाने अस्पताल स्वास्त केंद्र प्रखन कार्याले आदी के भवनों के मरमत कराएं ताकि तूट फूट नजर नहीं आए उसकी रंगाई पुताई और मन्रेगा आदी की राशी का उप्योग करें अभी के लिए बस इतना ही कुछ और खबरों के साथ हम फिराजिर होंगे तब तक न्यूस ताइम्स के पूरी टीम को दिज़े इजाजत नमिशकर